गुड मॉर्निंग आज फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लेकर आई हूँ जो कि आपके competitive exams में हेल्प करेगा। क्या कुछ एक खास चले नजर डालें, आज 26 जुलाई 2021 है।
आते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट पर। भ्रष्टाचार के मामले में सांची सेरेन की गिरफ्तारी के आदेश जारी कर दिए गए हैं। ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? ध्यान दीजिएगा, ये पहले राष्ट्रपति हो चुके हैं, यानी अब यहाँ के नए राष्ट्रपति बने हैं, लेकिन इनके ऊपर भ्रष्टाचार के मामले आए और अभी सैंचिंग सेरेन को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये कहाँ के हैं? ये एल सल्वाडोर के हैं। याद रखिएगा, एल सल्वाडोर कहाँ पे है? अमेरिका, उत्तर अमेरिका में आपको ये दिख जाएगा। और आपको ये भी पता होगा कि एल सल्वाडोर जो है वो पहला ऐसा कंट्री था जिसने कि लीगलाइज कर दिया, यानी कानूनी रूप से मान्यता दे दी किसको? बिटकॉइन को। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? भारत में आयकर दिवस कब मनाया जाता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको लेने का एक मोटो बहुत ही अच्छा था क्योंकि मुझे इसके बारे में पता चला तो मुझे लगा आपको पता देना चाहिए कि इसे हम 24 जुलाई को मनाते हैं। ये पॉइंट याद रखिएगा। और अगर बोला जाए पहली बार 24 जुलाई को हुई 1860 के अंदर जो जेम्स विल्सन थे ना, इन्होंने ही इम्पोज किया था, मतलब जो टैक्स था वो लाया था। और लाया भी किस लिए था? जो 1857 की जो क्रांति हुई थी और जिसमें ये नुकसान जो हुआ था ब्रिटिश गवर्नमेंट को, उसी के अपोज में लाया गया था इम्पोज करने के लिए। लेकिन अगर पूछा जाए कि आयकर विभाग की स्थापना कब हो गई थी इंडिया में, तो ये हुई थी 1924 को हुई थी। कब? 1924 को आयकर की स्थापना हुई थी। लेकिन सबसे पहले इम्पोज कब किया गया था, तो याद रखिएगा ये डेट। और किसने किया था? जेम्स विल्सन ने। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, किस रिपोर्ट द्वारा यह बताया गया है कि पूरे विश्व में डूबने से होने वाली दो थर्ड यानी दो तिहाई मौतें एशिया प्रशांत क्षेत्र में होती है। ये किसने बताया? ये डब्ल्यू एच ओ ने बताया, यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन ने बताया, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जिनेवा में है। चलिए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। ये क्या है? ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और मुझे बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा। यूरोपा, यूरोपा क्लिपर मिशन किसका है? तो आपको यूरोपा क्लिपर मिशन सुन के लगेगा कि यूरोप एजेंसी का है, ठीक है, यूरोपीय का है, लेकिन नहीं, ये किसका है? ये नासा का है। और ये कब लॉन्च होगा? 2024 में इसे लॉन्च किया जाएगा विथ स्पेस एक्स के साथ इन्होंने समझौता किया है। और क्या याद रखना है आपको? दूसरा पॉइंट याद रखना है कि ये यूरोपा जो है ना, वो बृहस्पति का एक उपग्रह है, इसका नाम क्या है? यूरोपा, जिसमें कि जीवन की संभावना खोजनी है। अगर आपसे ये पूछे कि बृहस्पति में कुल कितने ग्रह हैं, तो याद रखिएगा 79 जो हैं टोटल सैटेलाइट देखे जाते हैं इसके, बृहस्पति के। और इसमें से जो 53 है ना, उनके नामकरण कर दिए गए हैं, लेकिन जो 26 ग्रह हैं, सैटेलाइट हैं, अभी भी इनका ये अननेम्ड है। कैसे हैं ये? अननेम्ड हैं, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और इन नेम्ड वाले में से ही एक का नाम क्या है? यूरोपा, जिसमें कि ये जा रहा है। ये पॉइंट याद रखिएगा बृहस्पति से। बाकी तो बृहस्पति के बारे में आपको पता ही है, अगर नहीं भी पता है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके ज्योग्राफी के वीडियो में आप देखिएगा, मैंने सैटेलाइट्स और इनके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन दी हुई है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, ये है 2008 गो 20 क्या है, ये भी इम्पोर्टेंट है। ये एक क्षुद्र ग्रह है, ठीक है, क्षुद्र ग्रह जो कि अभी कहा गया कि रात में, कल रात में, यानी हमारे 25 जुलाई को रात के 11 बजे के आसपास ये भारत के बहुत नज़दीक से गुजरा, ठीक है, लेकिन खतरा नहीं था, ये नासा ने पहले ही बता दिया था। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि किसने एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए साइबर सुरक्षा समाधान योजना के लिए प्रौद्योगिक नवाचार केंद्र लॉन्च किया है? तो ये कौन किया है? आईआईटी कानपुर के द्वारा किया गया है। और इसका हब का नाम क्या है? तो याद रखिएगा सी थ्री आई हब इसका नाम है, ठीक, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। चलिए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। ये क्या है? ए आर या फिर कहिए आर मैक्स 21 का संबंध किससे है? तो ये भारतीय सेना से है। अभी ये हिमालय क्षेत्र में एक अभियान इन्होंने नॉर्मली चल किया, तो इसी का नाम था ये। नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, renewable integration in India 2021 report किसके द्वारा लॉन्च की गई? तो ये नीति आयोग के द्वारा और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा लॉन्च की गई है। तो याद रखिएगा, ये वन लाइनर फैक्ट है सिर्फ। नेक्स्ट जो पॉइंट है, किसने agriculture, agriculture grand challenge launch किया है? तो ये कौन किया है? ये किया है centre for cellular and moleculars platform के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। तो ये थे कुछ important point. I hope video आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। Thank you aspirant.